योगी जी तो कह रहे हैं आपके जो उत्रपरदेश के मुख्वंतरी हैं। वो तो कह रहे हैं कि आप लडकि toy USB सेन्वो निकलते समें सेयल मैं सूस करती हैं। तो क्या उनका येसे जो ख्याल है वो गलत है। थोड़ा थोड़ा कई न कई अंकम्रिटेबल लगता ही है अलोग हो क्योंकि पुरी नजर से देखते हैं सब यह बताएए कि राजधानी में आप खुद को कितना सेफ मैसूस करती हैं लखनौ में आप कितना सेफ हैं यह आपके घर की जो मैसूस करती हैं वैसे तो फिरा सही है लेकिन लखनौ में रहना पॉसबल है जी नहीं सुरचित तो मैसूस नहीं है लेकिन अपने आपको सुरचित रखा जाता है अच्छा अपने तरीका से देश में महिला अपराद चरम पर है एसा में उत्रपर्देश के मुखेमंत्री योग्या presentations महिलाओ की सुरचित पर लेकर काफी गंबीर है सीम का मानना है कि उत्रपर्देश में महिला-फुरक्शित है इसकी सतता कितनी है यही जानने सीनियूज महारत की टीम उतरी है राज़दानी लखनव में करेंगे महिला सुरक्षा की बात महिलाओं के साथ तो आईए बात करते हैं महिलाओं से कि वो कितना सुरक्षित महसूस करती हैं खुद को लखनव में चलिए तो आपको इस और बैट के दिखाऊंगी और जो महिलाओं बैटिंगे उनसे बात करूंगी कि वो स्वेम को कितना सुरक्षित महसूस करती हैं अच्छा यह बताईए कि जब आप टैंपों में बैटती है इरिक्षे में बैटती हैं तो आप खुद को कितना सेफ महसूस नहीं अभी तक तो नहीं है तो आप जो भी दिनचरिया रहती है आपकी डेली लाइफ में आता ही जाती है भाविन फिर्लक में इस वैडिक यहां पर मेरे साथ महिलाएं बैठी अब मैं उनसे बात करूंगी किया जो जिस तरीके से योगी आदितिनाजी कह रहे हैं कि महिला जाना जाना तो है नहीं कभी शॉपिंग करने निकलती है तो आप लोग आटो में बैटती है तो जैसे मान लीजिए अभी तो हम महिला है अभी कोई पुरिष यहां पर बैटता है तो आप कितना सेफ महसूस करती है कि अप अच्छे आन्म होती तो नियों खराब लगता है आपको बैसे होता है तो अच्छा नहीं रगता है तो आट वी क्या इस चीज को आपने मैसूस किया है कि किसी नहीं आपको गलग तरीके से जैसे ऐसे ही चुझ दिया हूँ यह कुछ किया हो अजया कभी हुआ आ टे tee तो आप कितना साफ मैसूस करती हैं छे बजे के बाद मैं मुजली सेवी फिल करती हूं चाथ डिपेंड करती है कैसा कि लोग बैठे अदरFrय सभ सेंव साफ वे शॉद्व करती बाद उतंए आटो में बैठी थे लोग सट सट के आपको कभी कुछ लगा यह तो अपने लाइफ टाइम ने फील तो किया यह कभी नद कभी बटे में करता है जादा चुछ होदी तो आपको बोलना पड़ेगा और वोलते भी हैं और को यह अगर कुछ टॉच होता तो तो मैं उसके लिए नहीं बोलूगी तो इतनी हिममत रख आप क्या करते हो तो आप उनिवस्टी जब आते जाते हो तो आपको क्या लगता है कि और तो में जिस तरीके से अपराद बढ़ रहे हैं तो उसको मत्दे नजर रखते हुए और तो में सफर करना भाई जाओं के लिए कितना से अभी तक तो मनलब ऐसा कुछ हुआ नहीं मेरे साथ सेफ ही है सेफ है जी अच्छा अब कभी तरेवल करते हैं तो ऐसे कभी हो नहीं लेकिन जब फोर्ड लूंग बैठते हैं तो मतलब हो जाता है तो कभी डिसकॉंफोर्टेबल होता है यह सब होता है बस तो राजधानी में लखनव में जैसे कि आपकी मुख्यमंतर तो जी बिल दिखता है जी क्या नाम है आपका सेयद मेहक अचा यह बताइए कि जैसे आप लोग आटो में बैट के जाती है तो क्या आप अपने आपको सरक्षित महसूस करती हैं जी कपी कदर थोड़ा सांकमफरेबल रहता है अच्छा कब रहता है बिसिकली किस समय आपको ल जी आप क्या करती है पहले ही बताईए अभी तो मैं अकॉंस कर रही है तो आप जहां भी जाती है अपने SiteJ कहीं भी जाती है अच्छा मुस्कान यह बताओ कि जब आप छे बजे के बाद घर से निकलते हो या निकलते हो जब जब निकलना पड़ता है तो क्या आप कमफडेबल महफूस करते हो नहीं करते हैं योगी जी तो कह रहे हैं आपके जो उत्रपरदेश के मुख मंतरी हैं वो तो कह रहे हैं कि अब लड़कियां काफी सेफ हैं वो निकलते समय सेफ मैसूस करती है तो क्या वो उनका ये जो खयाल है वो गलत है थोड़ा थोड़ा कई न कई अनकोफिटेबल लगता ही है लोगो क्योंकि बुरी नजर से देखते हैं सब अच्छा वैसे तो जादर भाई लोगों के साथ ह जाती हूं तो कोई इंसिदेंस हुआ है आपके साथ क्या आपको असा लग रहा है कि लोग आपको बैट बुरी नजर से देख रहे हैं नहीं ऐसा कुछ नहीं हुआ है अच्छा लखनाव में खुद को कितना सेफ मैसूस करती हो है है थोड़ा बहुत अभी सुधार हुआ है हैं रेट में से कितना तुम देना चाहो कि कि इस जब आप ऑटो में जाती है बैठती है तो क्या आप खुद को सेफ महसूस करती है जी जहां तक को तो सेफ महसूस करते हैं अब देखना पड़ता है कि बगल वाला सामने वाला कैसा है अगर कमफर्टेबल है तो ठीक है दिक्कत है तो बोलूंगे यह बताइए कि राजधानी में आप खुद को कितना सेफ महसूस करती हैं लखनौ में आप कितना सेफ हैं या आपके घर की जो महिलाएं हैं बच्चियां हैं वो नहीं ज्यादा नहीं सेफ समझ रही हूं ना शा सामने आएं आकर दिखाएं करें अभी मुझे ने दिख रहा है मैं नहीं सेफ हूं आप अप क्या ना मैं मिली मिश्डा अच्छा आप बताइए कि आप खुद को लखनाओं में कितना सेफ समझती हैं मैं अपने आपको सेफ समझती हूं मैं पुद यूनिवस्टी की छात्र और वहां एकदम सेफ रहती हूं जी पुलिस भी रहती है वहां पे कोई आपसे छेरकानी नहीं कर सकता यह बताईए कि जो दिन प्रदेदिन देश में महिलाओं के साथ अपराद बढ़ चुके हैं तो इस पर आप क्या गहेंगी ऐसा क्यों हो रहा है या प्रशाशन धिलाई क पर रहा है या उसको क्या स्टेप लेनी चाहिए लोगों के मॉरायल बहुत डाउन है हमें एडुकेशन सिस्टम में बहुत रिवॉलिशन करने की जरूरत है हम वगर अपने बच्चों को बच्पन से ही समझाएंगे कि लड़कियों से ऐसे बीव करना है और लड़कियों को सबसे ज़्यादा जरूरी है कि उनको माशल आर्ट चाहिए हाँ उनको अपनी सुरक्शा खुद करना पता होना जाया है क्योंकि हम साशन से उम्मीद नहीं कर सकते हैं वारा रेप हो जाने के बाद हमें न्यायत हैं हम यहां तक क्य厚ा आने दे रहे हैं? हम अपनी बच्च當 कि आपने बचाओ के लिए आप कुछ रखते हैं अपने साहझ जादर तर रखती हूं अपने साथ जो हमारी मेलाय देख रहे हैं अनको बताएं कि आप क्या रखती है अपने बार की है अभी तुमनेकρपी देबल कर रही ड्分क्रण मेरे बच्टी मिर्ची वाला तो होगी ट्रेवल करती है रोज इस्कूल से अखेले घर नो मिर्ची वाला स्प्रेय रखती है चाकू रगती है और उसको इसकूल में भी कहा गया है कि यह सब चीजे हमेशा केरी करके रखी जा क्यों गल्स से परती है चैना में आपका मैं अच्छा यह पताईए कि आप लख अबक्षे बाक्य अगर आओ जाओ तो इसमें ड़ प्राब्लम होती है अब छे बजे के बाट क्या बाहर निकलने में अप खुद को सेफ में अशंश करते हो यह बहु आपको डर लगता है नहीं डर तो लगता है इतने कांड़ हो रहे हैं तो डर लगता है आपका क्या नाम है? बूला कुमारी आप ये बताइए कि जैसे आप जब ट्रावल करती हैं या इरिक्षे में बैटती हैं टैम्बो में बैटती हैं तो क्या आप कमफ़डेबल होके बैटती हैं? जी माँ लेकिन माल लीजे मैं अभी यहां पर कोई पूरुष बैठा होता है मेरी जिगा अनाम है मेरा नाम शाहिन खानम है अच्छा आप यह बताइए कि जैसे आपके घर में छोटी बेटियां होंगी और यापकी जो भी आपका रिलेटी वो कोई भी महिला हो तो आजकल इतने आपराद जो बढ़ रहे हैं तो क है चालना जर्ब हुआ खत्रा मैसुस हो तो तुरंद उनको काल ना चाहिए क lot करके उनको इंफार्म करना चाहिए है थो सब्सक्राइब करने अकेले करें तो तो क्यूं करें elders कह रहे हैं कि हम तो peace औरमिंट ही है योगी जी तो कहते हैं कि आप नहीं सुरक्षित है सुरक्षृत है कर लड़के लगें से करते हैं कर लोग ऍसाथ करती है लगा रहा रहे हैं इदरYeast लगा दिया कि उदर से हाथ लगा दिया है तो यह सब क्या है कौन दिखने लड़किया कुछ संकोच करती है बताती नहीं है इन सब के लिए गवर्मन को क्या-क्या इस्टब लेने चाहिए ऐसा क्या करना चाहिए कि यह सब चीजे ना हो गवर्मन को पहले help 9 number हर जंगा अगर उनके साथ कुछ ऐसा हो रहा है तो तुरंथ नमबर डायल करके वह इन्फार्म करें वरना ऐसा होते ही नहीं है कहीं है लड़कियों को सही योग कर सके नाम आप पूजा सिंग पूजा जी बताइए कि आप क्या करती है अच्छा तब ये बताईए कि जब आप बस में ट्राइवल करती है तो क्या अपने आपको सुरख्षित महसूस करती है क्योंकि जिस तरीके से कांड हो रहे हैं तो उस तरीके से आप बड़ी महिला है तो आप जब बस में ट्रावल करती हैं तो क्या आप ने कभी ऐसी चीजे महसूस की हैं जी नहीं सुरचित तो महिलाएं नहीं है लेकिन अपने आपको सुरचित रखा जाता है अच्छा अपनी तरीका से अगर हमारी तरफ से थोड़ी गलती होगी तो वो लोग भी ऐसा ही करें तो यह बताई है कि आपके चोटी बच्चियां है या चोटी जो और जो महिलाएं हैं तो उनको आपने कुछ अची सीख दे रखिये कि अगर तुम कहीं जाओ बिटा रात में अकेले तो यह सारी चीजे करो ऐसा कुछ आपने इंस् आप से हमने जैसे हम चलते हैं उसी तरह हम अपनी बहन को अपनी वेटी को सबको यह बताते हैं कि अपनी सुरच्च्छा अपने हाथ है ना तो किसी के तरीके से मनलब जैसे वो तरीके से बात करता है उसी से अकड़ से बात करो अपने काम से काम अपने जा रहे हैं अपनी स मेरा सफर आप कंप्लीट हुआ आप सभी ने देखा कि मैंने आटो टैंपो इरिक्षा और बस सब में सफर किया और वहां पर मैलाओं से बात करी मैलाओं से पूछा कि वो राजधानी में खुद को कितना सुरक्षित मैसूस करती है उत्यपरदेश के मुखबंदरी योगिया अधितिनात की जो नीतियां हैं वो किस हब तक सही है वो शाम को 6 बजे के बाद घर निखर से निकलते समय खुद को कितना सेफ नासूस करती है तो आप इस वीडियो में देखेंगे कि महिलाओं ने क्या कुछ कहा हमारा जो न्यूस चैनल है सी न्यूस भारत बिसिकली वो ए तो महिलाएं हैं जिनके साथ कुछ गलत हो रहा है या उन्हें कुछ भी चीजें लग रही है वो हमारे चैनल में हमसे बता सकती है उनको बिना दिखाए उनको बिना एक्सपोस किये हम उनकी मदद करेंगे स्क्रीन पर नीचे जो नंबर चल रहा है आप उस पर कॉल करके हमस समस्याओं पर तो ऐसी खबरे जानने के लिए बने रहे क्यामरे परसन दीपक के साथ मैका नकमिश्रा सीन यूज भारत लखना